Hello everyone, I am Pramod from Indian English Grammar. So guys, इस चैनल में एक बार फिर से आपका स्वागत है। और याद रखें कि आज के डेट में मैं आपको बहुत ही खास चीज़ें बताने वाला हूँ। जैसे जो आपका Tense होता है उसमें बहुत सारे टेंशन होते हैं, हम लोगों को बहुत सारी चीज़ें हैं जो हम नहीं जानते, मैच्योरिटी नहीं होती है, इस वजह से हम translation करने में बाय the way काफ़ी मिस्टेक करते हैं, ठीक है। तो आज के इस वीडियो में हम आपको प्रेजेंट परफेक्ट टेंस के बारे में थोड़ी चीज़ें बताना चाहूँगा कि क्या चीज़ें हैं जो विशेष रूप से प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में प्रयोग की जाती हैं और कुछ खास विशेष चीज़ें हैं, इसको आपको और कहीं नहीं मिलेगा और ये हंड्रेड परसेंट आपका करेक्ट है, जिसका यूज आप किसी भी एग्ज़ाम में करें, चाहे वो कंपटीशन का हो चाहे क्लास एग्ज़ाम हो, ठीक है। इसके अलावा Since और for का किन किन टेंसों में विशेष रूप से होता है, इसके अलावा और कहीं पे नहीं होता है, उसको भी मैं आपको इस वीडियो में दिखाऊंगा। तो इसको आप लोग देखें और साथ में पढ़ाई के लिए देखिए कंसंट्रेशन करिए, एक साथ चलिए। मतलब अभी आप मेरे साथ अगर डेली चलते हैं तो एकदम पक्का है कि आपको अच्छी नॉलेज डेली मिलेगी, ग्रामर की हो चाहे इंग्लिश स्पीकिंग क्लास की हो। तो आप जैसा कि जानते हैं मेरा ग्रामर का भी चैनल है और साथ में एक स्पोकन का भी चैनल है, दोनों का लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और साथ में ग्रामर वाला तो आप देख ही रहे हैं। इसके अलावा आप चाहें तो जो लिखा आ रहा है वीडियो में कहीं कहीं इंडियन इंग्लिश स्पीकिंग क्लास, उसको टच करके या उसको जो है यूट्यूब या गूगल पर राइट करके करेक्टली आप सर्च कर सकते हैं, ठीक है। तो आइए वीडियो की तरफ चलते हैं और थोड़ी चीज़ें हम आपको विशेष रूप से नोट पर दिखा देते हैं। ऑलराइट वेल, तो आप यहाँ पे देख रहे हैं जैसा कि बहुत सारे वर्ड्स मैंने यहाँ पे लिखे हुए हैं। तो गाइस याद रखो कि प्रेजेंट के परफेक्ट टेंस में इन सभी प्रकार के जो भी यहाँ पे राइटन हैं, इन सभी एडवर्ब और एडवर्बियल फ्रेजेस का प्रयोग होता है, ठीक है। अब जैसे मान लीजिए आप इंग्लिश मीडियम स्कूल में पढ़ रहे हैं और आपके सामने कोई इंग्लिश में सेंटेंस आ गया और उसको आपको पहचानना है कि यह किस Tense का है, तो आप इससे आसानी से पहचान सकते हैं कि यह जो है प्रेजेंट के परफेक्ट टेंस का है, ठीक। इसका हिंदी मीनिंग भी मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है, आप इससे भी बराबर देख सकते हैं और इसको लर्न कर लीजिए। हिंदी अगर आपको नहीं आता तो वीडियो को पॉज करके आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए या फिर आप इसे नोट कर लीजिए धीरे धीरे करके, राइट। तो ये जितने भी वर्ड्स हैं, मतलब कि एडवर्ब हैं और एडवर्बियल फ्रेजेस हैं, इन सभी का प्रयोग प्रेजेंट के परफेक्ट टेंस में होता है, ठीक है। ये बातें एकदम हंड्रेड परसेंट हैं, कहीं से भी कोई रॉन्ग नहीं कर सकता, इसको आप ज़रूर नोट करें, राइट। नेक्स्ट आती आते हैं यहाँ पे नीचे की तरफ और हम आपको यह दिखाएंगे कि टोटल ऐसे कितने Tense होते हैं जिसमें जो है Since और for का प्रयोग होता है, ठीक। जैसा कि आप ऑलरेडी जानते हैं कि Since और for का क्या मीनिंग होता है और कहाँ कहाँ प्रयोग होता है, ये मैंने इस वीडियो में ओवरऑल नहीं दिया हुआ है, लेकिन आप इस चैनल के पिछले वीडियो को देखेंगे वहाँ पे Since और for का हंड्रेड परसेंट करेक्ट यूज़ भी मिल जाएगा और साथ में आप इसका आराम से जानकारी ले सकते हैं। तो आप जान लीजिए कि जो Tense होता है उसमें आपका पास्ट परफेक्ट टेंस होता है उसमें प्रयोग होता है Since For का, और पास्ट परफेक्ट कंटीन्यूअस टेंस में होता है Since For का प्रयोग। इसके अलावा प्रेजेंट परफेक्ट कंटीन्यूअस टेंस में होता है और प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में होता है, ठीक है। मतलब इन चार प्रकार के टेंसों में Since और for का प्रयोग होता है। इसके अलावा पूरे टेंस में और कहीं पे इसका प्रयोग नहीं होता है, ठीक है। अब अच्छी पढ़ाई करना है गाइस तो मेरे साथ चलो, और अदरवाइज़ आपको प्रॉब्लम हो सकती है। पूरा हंड्रेड परसेंट ये चीज़ें करेक्ट हैं, इसको आप आराम से यूज करें अपने लाइफ में कभी भी, ठीक है। अभी फ्री सब्सक्रिप्शन है, फ्री सब्सक्राइब कर लो, नीचे लाल बटन एक दिया होता है सब्सक्रिप्शन का, उस पर क्लिक करो, सब्सक्राइब करो, ठीक है। बेल आइकन प्रेस करके ऑल सेलेक्ट करो ताकि डेली वीडियो देखो आराम से और आसानी से जो है पढ़ाई कर सको ऑनलाइन बिल्कुल फ्री में, ठीक है। और इसके अलावा Since का मतलब होता है किसी निश्चित समय के लिए, for का मतलब होता है किसी अनिश्चित समय के लिए, जैसा कि आप यहाँ पे मीनिंग भी देख सकते हैं, ठीक है। यह एक प्रकार का एडवर्ब है, ओके। यह एक प्रकार का एडवर्ब के रूप में काम करता है सेंटेंस में, ठीक है। तो ये टोटल डिटेल आज का है जो है। और बाकी आप स्पोकन क्लास ऑनलाइन ज्वाइन करना चाहें या ऑफलाइन ज्वाइन करना चाहें तो ऑफलाइन के लिए आप आ सकते हैं हमारे यहाँ, हमारे इंस्टीट्यूशन पे, जिसका नाम है Indian English speaking class Tariyary. यह विलेज तरियारी है, डिस्ट्रिक्ट जो है आपका जौनपुर उत्तर प्रदेश है। इसके अलावा जो सब डिस्ट्रिक्ट है वो केराकत है। यहाँ पे एक डिग्री कॉलेज है श्री राजा राम महाविद्यालय, इसके बिल्कुल सामने जो है हमारा स्पोकन क्लास चलता है, ठीक है। तो गाइस आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नई चीज़ों के साथ में। तब तक के लिए thank you, have a nice day, bye bye.